हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Innovative Support पर। मेरा नाम है मोहित। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था एक ऐसा तरीका जिससे आप पा सकते हैं 12 महीने तक की EMI, वो भी 0% इंटरेस्ट रेट पर। हाँ जी दोस्तों, वो तरीका था Amazon Pay Later के थ्रू। आज मैं आपको पूरा डेमो दूंगा कि आप कैसे Amazon Pay Later को एक्टिवेट कर सकते हैं अपने फोन पर। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक। इस वीडियो में आपको पूरा डेमो दूंगा, live demo, जिसमें मैं आपको Amazon Pay Later activate करके दिखाऊंगा और कितनी लिमिट मिलती है आपको इनिशियली वो भी बताऊंगा। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हो दोस्तों तो इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो, और इसको शेयर करना नहीं भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि ये सबको पता चले कि कैसे आप Amazon Pay Later को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं मेरी फोन स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे करा जाता है Amazon Pay Later को एक्टिवेट।
चलिए दोस्तों, आज आपको दिखा देते हैं Amazon Pay Later को अप्लाई करने का पूरा डेमो कि कैसे Amazon Pay Later को अप्लाई करा जाता है। अगर आपने Amazon ऐप को पहले से डाउनलोड नहीं कर रखा है अपने फ़ोन पे तो आपको जाना है प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाकर आपको A M A Z O N Amazon type कर देना है और Amazon पे Amazon एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। Amazon Pay Later के लिए Amazon एप्लीकेशन को डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो आप डायरेक्ट इसको ओपन कर लीजिए। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको थ्री लाइंस दिख रही होंगी साइड में, इन पे आपको क्लिक करना है और Amazon Pay में जाना है। Amazon Pay में जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक Amazon Pay Later option. इस पे आप क्लिक कर दीजिए। Amazon Pay Later option सबको नहीं अवेलेबल होगा, जो Amazon के यूज़र्स हैं जिन्होंने पहले से यूपीआई रजिस्टर कर रखा है और जो Amazon में पहले से ही केवाईसी रजिस्टर्ड है, अभी ऑप्शन सिर्फ उनको मिल रहा है। तो इसमें आप क्या करना है, आपको आपको अप्लाई नाउ पे डायरेक्ट क्लिक कर देना है। अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद ये आपको एक नई पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। उस नए पेज पर जाने के बाद आपको यहाँ पर केवाईसी का ऑप्शन आ रहा है कि यूज़ एग्जिस्टिंग केवाईसी। अगर आप एग्जिस्टिंग केवाईसी यूज़ नहीं करते हैं तो शेड्यूल डोर स्टेप विजिट, जो कि अभी अवेलेबल नहीं है, जो कि ऑप्शन अभी कमिंग सून में है, यानी कि अभी जो इनिशियल इसके जो कस्टमर्स हैं वो वही हैं जिनका पहले से केवाईसी हो रखा है या जो पहले से ही केवाईसी के साथ इस एप्लीकेशन को या यूपीआई एप्लीकेशन को Amazon की यूज़ कर रहे हैं, उन्हीं के लिए ये अवेलेबल है। तो यहाँ पर मैं इसको पहले से, क्योंकि मेरा केवाईसी रजिस्टर्ड है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या प्रोसीजर रहेगा इसको यूज़ करने का Amazon Pay Later को, जिसमें आपको 12 महीने तक की EMI का भी ऑप्शन मिल रहा है। दोस्तों मैं इसमें अब डालूंगा अपने पैन कार्ड की 4 डिजिट्स और एग्री एंड कंटिन्यू करूँगा और फिर देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में हमारे को क्या अवेलेबल होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं डालता हूँ अपने पैन कार्ड की 4 डिजिट्स, न्यूमेरिक 4 डिजिट्स, और एग्री पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए ये वेरीफाइड डिटेल्स डन हो चुकी हैं, डिटेल्स वेरीफाई हो चुकी है। अब वो मेरे प्रोफाइल को इवेल्युएट कर रहा है सिस्टम इनका Amazon का, और देखिए हो गया है, वहाँ पे डन लिखा हुआ आ गया है। देखिए दोस्तों मेरे को यहाँ पर दस हज़ार रुपये की लिमिट दे गई है, कॉन्ग्रेचुलेशंस कर रहे हैं मेरे को, your Amazon pay later spend limit is दस हज़ार। तो ये था वो डेमो जिसमें मैंने आपको दिखाया कि कैसे आप Amazon Pay Later यूज़ कर सकते हैं और कैसे आप अपनी लिमिट ले सकते हो। तो इनिशियल लिमिट इन्होंने मुझे दस हज़ार की दी है। This is your initial credit limit, it would be extended based on your usage and repayments. जैसे ही जैसे आप इसको यूज़ करेंगे और इसकी रीपेमेंट करेंगे तो ये लिमिट आपकी बढ़ भी सकती है। अभी तक इसका कोई खुलासा नहीं है कि ये लिमिट कितने तक जा सकती है, बट लिमिट बढ़ सकती है। तो इसका मतलब ये है कि हम बड़े अप्लाइंसेस भी इससे खरीद सकते हैं, तो ये लिमिट लाखों में भी जा सकती है। तो मैं इसको एग्री एंड कंटिन्यू कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इसको एग्री एंड कंटिन्यू करा, ये मेरे को कह रहा है सेटअप ऑटो रीपेमेंट। ये मेरे को कह रहा है कि आपको इसको ड्यू डेट्स पे अगर ऑटोमेटिकली रीपे करना है तो आप इसको कर दीजिए। बट मेरे पास स्किप का भी ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है, मैं चाहूँ तो इसको स्किप भी कर सकता हूँ। तो मैं अभी के लिए इसको स्किप कर देता हूँ। Your Amazon pay later has been successfully registered, redirecting. देखिए जी, मेरा Amazon Pay Later रजिस्टर हो चुका है। अब अगर मैं जाकर देखता हूँ अपने पेमेंट्स में, पेमेंट मेथड्स में, तो यहाँ पर शायद मेरे को Amazon Pay Later का भी ऑप्शन आ रहा होगा। देखिए Amazon Pay Later रजिस्टरिंग, अब मेरे Amazon Pay Later registering mode में है। तो ये था वो तरीका जिससे कि आप Amazon Pay Later को रजिस्टर कर सकते हैं। अभी ये सिर्फ उन यूज़र्स के लिए जो पहले से Amazon को यूज़ कर रहे हैं और जो पहले से ही केवाईसी रजिस्टर्ड है। तो दोस्तों मेरा एडवाइस यहाँ पर यही होगा कि आप पहले अपना केवाईसी रजिस्टर करा लें और उसके बाद आप Amazon Pay Later का फ़ायदा उठाएं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। मिलते हैं दोस्तों आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।